So hey guys, welcome back to our YouTube channel. I hope you guys are doing very well. So दोस्तों, आज मैं फिर से लेके आया हूँ एक और धमाकेदार रिव्यू वीडियो, जहां हम एक नजर डालेंगे garnier men का turbo bright anti pollution double action face wash, जिसका आप लुक देख सकते हो। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे इस फेस वॉश के बारे में पूरी सच्चाई, जैसे कि फायदे, नुकसान, सेफ इंग्रेडिएंट्स डाले गए कि नहीं, प्राइस, यूज करने का तरीका और भी बहुत सारी चीजें। I can guarantee you दोस्तों, ये वीडियो देखने के बाद आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसे इस्तेमाल करना हमारे स्किन के लिए सेफ है या नहीं, क्या ये बजट फ्रेंडली है, क्या इसका इंग्रेडिएंट्स लिस्ट है, हर एक चीज हम आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो, दोस्तों, without any further delay let's get started. Well दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे इस फेस वॉश के इनर पैकेजिंग के बारे में, उसके बाद हम बेनिफिट्स के ऊपर भी बात करने वाले हैं। ऑलराइट दोस्तों, इसकी पैकेजिंग के बारे में बात करें तो आप देख रहे होंगे कि ये प्लास्टिक की ट्यूब में आता है और इसका डिजाइन काफी ज्यादा सिंपल और अट्रैक्टिव है। इसे देखने के बाद ही आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा, क्योंकि इसे इस तरीके से डिजाइन ही किया गया है। बहुत ही अट्रैक्टिव, सिंपल और ये डिसेंट लुक में आता है और ये प्लास्टिक की ट्यूब में आता है और ये मेरे पास छोटा सा ट्यूब है, आप बड़े ट्यूब में भी ले सकते हैं। Apart from that if we talk about its benefits then आपको चार पांच मुख्य फायदे देखने को मिलेगा। दोस्तों आपको बता दूं कि इस फेस वॉश को मेनली मेन के लिए डिजाइन किया गया है, स्पेशली इसे मेन ही इस्तेमाल कर सकते हैं। ये फेस वॉश वुमेन के लिए डिजाइन नहीं किया गया है। दोस्तों इस फेस वॉश को इस तरीके से डिजाइन किया गया जो कि हमारे स्किन को डीपली क्लींज करता है। जो भी डस्ट, ऑयल, इंप्योरिटीज रहता है हमारे स्किन के ऊपर वो कंप्लीटली रिमूव करता है और डीपली क्लींज यानी कि गहराई से साफ करता है हमारे स्किन को। दोस्तों कई बार हम बाहर जाने के कारण से, पोल्यूशन के कारण से जो भी हमारे स्किन पर डर्ट, इंप्योरिटीज रहता है या सन डैमेज रहती है, तो ये फेस वॉश मेनली उसको क्लींज करता है, रिमूव करता है और आपको एक फ्रेश लुक देता है। नंबर टू दोस्तों, इसमें सैलिसिलिक एक्टिव भी शामिल है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि salicylic acid one of the best and safest ingredient में से एक है। सैलिसिलिक एसिड मेनली एक्ने और पिंपल्स को ट्रीट करने के लिए जाने जाते हैं। अगर आप लंबे समय से एक्ने और पिंपल से ग्रसित है, परेशान है, तो प्लीज सैलिसिलिक एसिड आप जरूर ढूंढिए किसी भी फेस वॉश में। अगर आपके फेस वॉश में सैलिसिलिक एसिड मौजूद नहीं है, चाहे वन परसेंट हो, two percent, five percent, ten percent, whatever it is, अगर सैलिसिलिक एसिड मौजूद नहीं है तो कोई भी काम नहीं करेगा एक्ने और पिंपल्स को रिमूव करने के लिए। अगर आप एक्ने और पिंपल से छुटकारा पाना चाहते हैं तो firstly find salicylic acid in your face wash. Number three दोस्तों, इसमें विटामिन सी भी शामिल है जो कि स्किन डलनेस को रिड्यूस करता है और आपको एक फ्रेश त्वचा लुक देता है और आपके स्किन पर एक ग्लोइंग भी ऐड करता है। Basically vitamin C skin glowing बढ़ाने का काम करता है। ये फेस वॉश ब्राइटनिंग एजेंट के साथ एनरिच्ड है जो कि रेडिएंट कॉम्प्लेक्शन को इंप्रूव करने में हेल्प करेगा। ये face wash mainly anti pollution और ब्राइटनिंग के लिए जाने जाते हैं। अगर आप भी एंटी पोल्यूशन यानी कि डर्ट, इंप्योरिटीज वगैरह से छुटकारा पाना चाहते हैं या अपने स्किन पर ब्राइटन ऐड करना चाहते हैं या आप गोरा दिखना चाहते हैं तो प्लीज ये फेस वॉश जरूर इस्तेमाल कीजिए। One of the best face wash में से एक रहने वाले हैं आप लोगों के लिए। अपार्ट फ्रॉम that इस फेस वॉश की कोर इंग्रेडिएंट के बारे में बात करें यानी कि मेन इंग्रेडिएंट में आपको देखने को मिलेगा ब्लैक चारकोल और आइसी क्ले कॉम्प्लेक्स। इसमें आइसी क्ले कॉम्प्लेक्स भी शामिल है, यानी कि इस फेस वॉश को लगाते आपको इमीडिएटली एक आइस की तरह फील होगा, यानी कि आपने अपने फेस पर किसी भी तरह का आइस अप्लाई किया है उस तरीके से आप फील करोगे। तो दोस्तों अगर इस फेस वॉश के साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो इस फेस वॉश में आपको साइड इफेक्ट देखने को तो नहीं मिलेगा हालांकि, बट इसमें कुछ टॉक्सिक केमिकल्स यानी कि कुछ हार्ड केमिकल्स देखने को मिलेगा, जैसे कि फ्रेग्रेंस, अल्कोहल, या आपको पी ई जी जैसे वगैरह आपको हार्ड केमिकल्स देखने को मिलेगा। हालांकि इस फेस वॉश में काफ़ी सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट भी शामिल है। अगर केमिकल की पर्सपेक्टिव से मैं बात करूँ तो केमिकल सुनते ही आप लोग ये मत समझिए कि इसका कोई साइड इफेक्ट ही होगा। बहुत सारे गुड केमिकल्स भी आते हैं, न्यूट्रल केमिकल्स भी आते हैं और बैड केमिकल्स भी आते हैं। इस फेस वॉश में नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ साथ आपको काफ़ी सारे गुड केमिकल्स भी देखने को मिलेगा और कुछ दो तीन या ऐसे तीन चार आपको बैड केमिकल्स भी देखने को मिलेगा, जो कि लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी बात नहीं है। जैसे कि फ्रेग्रेंस आपको पता ही होगा कि हमारे स्किन के लिए कितनी ज़्यादा सेंसिटिव पैदा कर देते हैं, हमारे स्किन पर इरिटेंट भी यानी कि इरिटेशन भी पैदा कर सकते हैं। दो तीन केमिकल्स छोड़ के ये फेस वॉश ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आप यूज़ कर सकते हैं, बट हफ्ते में तीन से चार दिन ही मैक्सिमम यूज़ कीजिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप चाहे यूज़ करना तो कर सकते हैं, बट हफ्ते में तीन से चार दिन absolutely fine, there is nothing to worry about it. अगर आप रेगुलरली यूज़ करते हैं तो आपके स्किन पर इरिटेशन पैदा हो सकते हैं, रेडनेस वगैरह, कुछ सेंसिटिव का मामला पैदा हो सकता है, but it is absolutely fine. आप तीन से चार दिन यूज़ कीजिए, कोई उतना नुकसान होने की कोई बात नहीं है। फेस वॉश हालांकि मेरा भी one of the best face wash में से एक है, क्योंकि जब भी मैं आउटिंग जाता हूँ, ट्रैवलिंग करता हूँ या स्पोर्ट्स खेलता हूँ तो मैं इससे अपना चेहरा जरूर धोता हूँ, क्योंकि जो इसका डीप क्लींजिंग का जो प्रॉपर्टीज है ये दूसरे फेस वॉश के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। स्किन को डीप क्लींजिंग इस तरीके से करता है जैसे कि कोई दूसरा फेस वॉश कर ही नहीं सकता है। इसे यूज करने के बाद आपको काफ़ी ज़्यादा यूनिक फील होगा और जैसे लगेगा स्किन पर कोई भी डस्ट इम्प्योरिटीज वगैरह नहीं है, कोई भी चिपका हुआ पदार्थ आपके स्किन पर मौजूद नहीं है। वेल अगेन मैं आपको कहना चाहता हूँ कि इस फेस वॉश को कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, उस तरीके से आप हालांकि यूज़ कर सकते हैं, बट मैक्सिमम तीन से चार दिन कीजिए, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। लॉन्ग टर्म के लिए आप करना चाहते हो तो करिए, बट रेगुलर बेस पे मत कीजिए। इसमें कुछ दो तीन केमिकल्स है, हार्ड केमिकल्स, जो हमारे स्किन को नुकसान पहुंचा सकता है। ओवरऑल ये प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा मैग्निफिसेंट यूनिक है। मैं खुद इसे कैरी करता हूँ, जब भी ट्रैवलिंग करता हूँ, कुछ भी करता हूँ, मैं इसे ज़रूर यूज़ करता हूँ। ये फेस वॉश मेरा बेस्ट फेस वॉश है दोस्तों। बट मैं ये दो से तीन दिन हफ्ते में यूज़ कर लेता हूँ, that is enough for me. मैं mild face wash normal day पे यूज़ करता हूँ और जब भी स्किन को ज़्यादा ज़रूरत हो, फ्रेश फील होना चाहता हूँ, तो इसे मैं इस्तेमाल करता हूँ। अगर इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो इसकी प्राइस आपको sixty nine rupees M R P में देखने को मिलेगा, जिसमें आपको ट्वेंटी फाइव ग्राम मौजूद रहेगा। ये छोटा सा पैक है, छोटा सा ट्यूब है, जिसमें पच्चीस ग्राम आपको देखने को मिलेगा। प्राइस सत्तर रुपये ऑलमोस्ट एम आर पी है इसका। यूज़ करने के बारे में बात करें तो छोटा सा क्वांटिटी आप अपने हाथ पर लेकर थोड़ा सा अप्लाई कर लीजिए और थोड़ा तीस से लेकर साठ सेकंड तक थोड़ा जेंटली मसाज करिए फेस वॉश पे, फिर उसके बाद पानी से धो लीजिए, काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छा फील होगा। तो वही है, यूज़ करने की कोई उतना ज़्यादा क्राइटेरिया नहीं है, सिंपली आप जैसे नॉर्मल फेस वॉश से यूज़ करते हो ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। और इस फेस वॉश आप दिन में दो बार इस्तेमाल कर सकते हो और अपना चेहरा धो सकते हैं। ओके दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मुलाकात करते हैं अगली वीडियो में। जय श्री राम दोस्तों।